अगर इंडिया शिफ्ट हो रहे हैं में रिए चाइना में लोग शिफ्ट हो हो रहे हैं ठeक है ना बंगलादेश में काफी निकली ना करें 1960s में के बाद पाक्सान की जो तरकी थी वो पाक्सान जेपान के लेवल की तरकी कर रहा था ठीक है पाक्सान ने कर्जा भी दिया था एक दो कंट्रीज को मैं अपने दीन को प्रमोट करना चाहिए मैं कभी भी नहीं चाहूंगा के मंदर मनें मैं अपने आपको दुनिया में एक अच्छी नेशन इंटर्डीज करवाएंगे ना तो तब हमारी दुनिया में को बात भी सुनेंगा ठेक है हम हम वावेला मचारने वाली कौम हैं बसाली हिंदू की बता रहा हूं अधर मानुटिस के नहीं हिंदू 21 परसंट है अभी एक पर कि मुझे पता हो लगाई उसने 35 तो लगाई उसने 35 तो हटा दिए ठीक है ना पीछे से डंडा किसका आया है सारी बात करो सारी बात करो मूब उसने अपनी फेस सेविंग किया है और हमने हमने गिल्गित बल्दिस्तान के अंदर से भी तो ऐस दिखो मेरे साल लोजिक करनी म है भी बात कर रहा हूं है और मुसलिम चैना के अंदर से चैना डे बाटे डिफिलेशन का सकार होता जा रहा है चैना के एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों 14 परसंट गिर चुकी है इसी के बरक्स अभी आईमफ ने एक अपनी रिपोर्ट जा रही है उस रिपोर्ट के मु और इंडिया की यहां पर जैंग है इंडिया की यहां पर रेस चल रही है के वह क्योनिक फूर्प बने जारी गां मि आपको पूरी दुनिया को डिक्टेेक करना बड़न हो आपको चैना यॉन्ड फोर नहीं इस चाहें densil necessary one लिए लिए अगर मैं बात करूं बाहर एक्सपोर्ट के लिए से चाइना को टैक और करने जारा टाइम के अंदर क्या चाहिए बारत तो चायना से भी आगे निकल रहा हम क्या कर रहे हैं यह ऐसी बात नहीं है चायना का चैना जो है वह रखने एसी कोई बात नहीं यह सब इंडिया शीफ्ट हो रही है आपको नहीं लगता आपको मिना कहीं कैए अपके मुल्क में आलाथ बेतर होंगे तो इंडिया इदिर पालात हो चांड आपके लिए न हुप देर हई यहां यहां पर बात ना करें वह फेक्स बता रहा हूं जो मुझे समझ आरी है मैं उस इसरच पार यहां जो सब्सक्राइब और यहां गशार्च कर आम बढ़ां शाहिद आपको बात अची पहले हैं अगर आप देखेंगे चैना और इंडिया दोनों एक बहुत बड़े एक दूसरे को चालेंज करते हैं ठीक है वो बनने जा रहे हैं वर्ल्ल की सुपर पावर दोनों मुलकों के तरिम्यान रेस इस बात के लेगी है कि एक दोनों सुपर बावर बनेंगे और हम यहां पर किस रेस में हैं फसे हुए कि कश्मीर बनेगा पाकिस्त इस आची आपसे आर्श कर र्रहा हूँ कि यह हुक्मरानों के करने के काम है कि मोलक रहत बहतर करें बातकर रहा है किAg इतना बड़ा जुलुम होता तो क्या एपल गूगल इतने बड़े-बड़े स्टोर्स वहां पर जाकर खुलते अमार कंपनी आपके मुस्लिम देश की जो सौधी अरेबिया और यूई सारी कंट्री जाकर कश्मीर में जाकर इंवेस्मेंट करती है अपनी इमार कंपनी कितनी बड़ी है एशिया का सबसे बड़ा वहां पर मौल बनने जा रहा है सरह हम यहां पर बिट रहे हैं वह तो हमसे जाद आचे मुसलमान इंडिया जो है वह बहुत बड़ी मार्किट है वह मार्किट करने जा रहे हैं ठीक है ना हर बंदे को खौईश होती कि मैं जो चीज प्रोड़क्ट बनाऊं जो चीज का बिजनस करूं वह फ्लरिश करें हमारे मफादा इसी में जो पूरी दुनिया में जिसका मुफाद है ह है मेरी कान मीड़ को ाकॉननों पहुत में थिकल लेंट के तरह ना हमारे हुकुम रानों ने वह काम ही और का ना चाहिए सीरिजली जो है ना सुछ वांत पिर कि 술 in सब्सक्राइब नि development video an लुइवा हमें आड़ आज़। वाम को भी निकलना चाहिए इन चीज्वह सूच का भी निकलना चाहिए जो है को भी निल हम चारे बार बार बदलके जो हैना यह यहाद्ञें कर्से के पकले में अवाम की भी सोच बदलने की जरूरत है, मैं सुप्रीम कोड ने आपका और दे दी है, मैं कभी भी नहीं चाहूंगा के मंदर मनें, यहां पर सिर्फ एक्स्टान निपूरी दुनिया देखेगी, पाकिस्तान के इमेज ऐसे शो होगा, कि यहां पर सिर्फ एक्स्ट्रीमिस लोग रहते हैं, सर आप हर एक को वेलकम करें, खुदा की कसम कहा कहता हूं कि यहां पर एक जगह पर मंदिर हो, दूसरी जगह पर मज़ित हो, कम्यूटी को भी देखना है, कि जिन लोगों ने अगर वहां पर इबादत के लिए आना है, ठीक है ना, अब रस्ते में वो कहेंगे, यार ये लोग ये बादत, वो सुप्रीमिकोर ने तो अड़र दे अपनी जगह, लेकिन हमने ये देखना फसाद पैदा ना हो, ठीक है ना, लेकिन एक चीज़ पहली बनी हुई है, आप देखें, कौन सा दोड़ा है, कोई नी तोड़ा यार, यहां प्रिजर्व कर रहे हैं, कराची में दो मंदिर तोड़े हैं, रिसंट के कहानी हैं, सर बाबरी मस्जिद पर डिसकस करो ना, तो गुजराद में जो मस् करिस्टिंस के साथ हम कैसे चार्च तोड़ा अच तक, एक बात बता हूँ आपको, जो वाक्या हुआ, युनाबाद, युहानाबाद के अंदर मैं साधी रहता हूँ, युनाबाद के अंदर कितने सिकों को मार दिया गया, इद के मोके के उपर, मैं आपको विद प्रूफ दिखा सकता हूँ, यह कहेंगे, इसाइयों को, इद के मोके के उपर, कितने इसाइयों को अलाग किया गया, मेरे नजरों के सामें, युनाबाद के अलावा भी, मजभी इंतिशार के वजा से भी, सर देखें, कीडे बहुत है, हमारी तरफ भी है, अब स्याल कोट के अंदर, में श्यार के अंदर, इसकी जवाब तो ले लो, उधर तंवाZ को ऑखें, यह एदर मस्जितों में कितने तंवाखें होए है, अब सुना ने नहीं है, तंवाज रौका है, इसके इलावाध की बात कर रहो है, उसकी इलावध की बात कर रहो है, आप बिचले मुझे इक तो आप पर दो इस बात बनी यह यार मैं क्यों मैंने मेरा क्या रहा हूं मैं बागाऊं यार आपके पास वह आपके मुकंबल नहीं आप देखें कौन सा माइग्रेट करके गया है बलके मुसल्मान थोड़े दिन पहले गई है इंडिया हमारी मुसल्मन गई है बचे लेके यह अपने चलाना है चलाओंगा इसे चलाओंगा सर आपको भी दिखाऊंगा जब पाकिस्तान अजाद हुआ था पाकिस्तान अजाद हुआ था आ रही है आरी है आप देखिएगा इसमें सारी क्म्यूनिटिज के कटेंगी काटेंगे सारे काटेंगे सारे काटेंगे मेरा सवाल फिर वहीं पर है पाकिस्तान जब अजाद हुआ था तो 21 परसंट थे हिंदू कहां गए गए ने जो है वो कौन सी 370 लगाई है जो उसने लगाई है मुझे बताओ लगाई उसने 35 तो लगाई उसने 35 तो हटा दी ठीक है ना पीछे से डंडा किसका आया है इसने अपनी फेश सेविंग की है और हमने अमने इस साल लोजिक करनी मैं भी जगीन करो जूँन से निकलके नहीं आया इसी महाशरे में रह रहा हूं मैं भी इसी महाशरे में रह रहा हूं मैं आपको बता रहा हूं हमें 370 में बड़ा दुक हुआ और गिल्गित बलतिस्तान में भी तो यून का रेजुलेशन के मुदाबिक के थे 351 को नहीं हटाना था 3500 को हटा कर हम जमीने तो सारी खरीद रहें तो इंडिया ने कर लिए तो यून के जो एना वह उसके आप जलास उठाके देख लें कि वहां पर दूसरे मुमालिक ने उनके सरबरहान ने काया कि इंडिया को नहीं करना चाहिए ऐसे नहीं कहा नहीं का मुझे बताएं चाहिए पिछले यह एक डेड़ माह पहले का एक जो समिट हुई है उसमें चाहिए के जो आया वजीर उसने क्या कहा कि श्मीर के बारे कि अब मेरी भी बात सुने ना चले स्वादी रीपिया कोन है हम से जादा अच्छे मुसल्मान है आपको किस ने कह दिया नहीं यह तो ल शुआधी अदे मेरे बात खुने अधिर में तो मुश्रकीन भी थे पहले आप इना चल रहे हैं मुलक के सभी बिलकुल किसी को क्या वजवाद वजवाद हैं को चुट्री में जो सिटूरी ईस वकत लॉजकर नहीं है प्लस जो एधियर की गौनेंन्ट है अगर किसी एक पार्टी की हो उसमें तो वह होता है कंट्री के लिए कि सोचती है जब मिक्स चार होगा तो फिर वो सारे मिल जूल के अपने फायदा ही सोचेंगे कंट्री लोगों के लिए तो कुछ नहीं कुछ सोचेगा इंफिलेंशन रेट तकरीबन 40 पर संपला चला गया हमारा याने ले तुन्हें में और भी उपर जाएगा अब डॉलर चार सो पर जाने माला में भी शहर इससे भी उपर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं किस चीज़ के सजा मिल रहे हैं कि सजा हमें बेसिकली बिइंग नेशन हमें एक आउम हम कोई फैसला नहीं कर पाते हैं ठीक है क्या फैसला करें हमें अपनी जो गौर्वर्मेंट्स हैं उनके साथ मिलके यह कोई ऐसी गौर्वर्मेंट तश्कील अवाम नहीं देनी ना गौर्मेंट अवाम बाहर निकलेगी तो किसी एक पार्टी को लेके आए जाए क कोई भी पार्टी हो अब यह मिक्स चार के लिए अवाम को बाहर निकलना चाहिए था जिस पर नहीं होना चाहिए था हम नो महीं के वाकिये के बाद पुलिस ने दो डंडे के हमारे अवाम सारी घर पर बैठ गी हम कहते हैं कि कश्मीर फदा करेंगे इन हलात के अंदर जहां तो किश्मीर के पे तो मेरे खाल में कोई बात भी नहीं कर सकता है वह मां हमसे बहुत बड़ी ताकत है अगर हमने उनके मिकाबले में आना है तो हमें एक अपने कंट्री को गौर्मेंट को नीचे लेवल तक हर अवाम को सूलियात देनी पड़ेंगी इसमें हम अवाम भी स् एंबीए हूं मैं तो आई वुड प्रेफर के मैं बाहर जाओं मुझे अगर मेरा कई सेटल्मेंट हो जाए पाकसान में तो बिल्कु भी कोई हालाती नहीं रहने वाले सफेद पोश है लेट से के अलम्दूल्ला अची अरनिंग है लेकिन उसमें भी गुजारा जो है ना सराय। एक तरफ नौ मैं के वाकिये के बाद हमें तो ये तो मैसेज मिल गया कि थोड़ा सा जोर लगने पर ये अवाम बाहर नहीं आने वाली। जी तो मैं कहा रहूं कि हम जो हैं हमारी कौम भाहर निकल सकती उठी नहीं है सोही विए है अब 9 मैं का जो बाख्या नहीं होन और उसके निस्पत अगर हम देखें एकॉनमी इंडिया की बूस करते वे नजर आ रही है वर्ल्ड वाइल के अंदर से सारी कंपनिस चाइना को छोड़कर इंडिया क्यों शिफ्ट हो रही है इंडिया एक बड़ी मार्कीट है और इंडिया मेभी अच्छा फसलिटेटर हो टेक्स में चूट हो उसमें और भी चीज़ें आप उसके ऊपर जाने की जो है बहुत सरी रिजन्स हैं हम तो इसी चकर में पढ़े हुए ना कि जी उसको मार देंगा हम इसको मार देंगे वह इस और एजुकेशन में अपना इंवेस्टमेंट कर लें तो हम इंडिया से बहुत आगे जा सकते हैं जा सकते हैं बिल्कुल जा सकते हैं 76 सावरी मैं आपकी बात कर रहा हूं आप देखें के जैसे 19 मैंने मैं तो तब नहीं था लेकिन मैंने बड़ूं से सुना है देखें सोब्सक्राइब इस अग्सान में के बाद पाक सान की तरकी थी वो पाक से जैपान के लेवल की तरकी कर रहा है ठीक है पाक सान ने आइसिंक ट्रसा भी दिया था दो कंट्री को लेकिन अब जो हलात है 19 बुटो साब की गूर्मन बुटो जिन्दा अभी जिन्दा जी फुद तो मारा गया है लेकिन बुटो भी जिन्दा और वो हम सब को मारके मरेगा फिर भी सिंदा रेगा क्या आने वाले टाइम्स के अंदर हमें अपने परोसियों के साथ रिलेशन बहतर करके उनके साथ ट्रेड करके पिछले बातों को बुला कर कश्मीर का मामले को बूल जाए अभी तो सर सेवंटी सेवंटी सिक्स हो गया अभी तक हल नहीं हो सके चार जंगे भी लड़ी कोई फैसला नहीं हुआ तो अभी मिल बैठके कोई फैसला कर लेना चाहि करेंगा हम हम वावेला मचारने वाली कौम हैं ठीक है हमारे जो रिस्पॉंसिबल लॉग है इस मामले में उनको वावेला यहां पर बैठके वियान बाजी का लेते हैं जब बाहर इंटरनेशनल नेवल पर जाते हैं उनको पता भी नहीं है कि मशला कश्मीर है क्या पुरी द सब्सक्राइब करने से किश्मीर नहीं है इंडिया के साथ तालुकात अच्छे होने चाहिए आपके यह नहीं है कि अगर हम उनके साथ रिलेशन बेतर कर लेते हैं तो कितनी बड़ी मार्केट है पाकिस्तान के लिए कितना बैनेफेशल सा भी दो सकता आने वाले टाइम के अंदर अगर हमारे किसी दूसरी कंट्री के साथ रिलेशन बेहतर करने से हम यहां पर अमेरिका को प्रेफर करते हैं अमेरिका देखे हम से कितना मील फासिले पर और वह है उन लोगों का कहना सही है बिलकुल सही है एक्षली है कि जो दुनिया है